नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्टनाइन न्यूज और मैं हूँ आपके साथ मेखा इस साल के अंत में गुजरात में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और गुजरात विधानसभा चुनाव के मद्यनजर सियासी सरगर्मियां बढ़ती जा रही हैं सबसे बड़ा फेर बदल गुजरात में होने के लिए तयार है यहां हार्दिक पटेल कॉंग्रेस पार्टी को छोड़ चुके हैं हार्दिक हाला की बीते करीब 6-8 महिने से कॉंग्रेस के खिलाफ ही बयान बाजी कर रहे थे पार्टी के राष्ट्रिये नेत्रत्व पर सवाल उचा रहे थे अब हार्दिक पटेल ने जिस तरह से कॉंग्रेस को छोड़ा सोनिया गांधी राहुल गांधी समेट कॉंग्रेस के तमाम बड़े नेताओं पर सवाल उचाए उनसे मालूम पड़ता है कि हार्दिक पटेल कॉंग्रेस के खिलाफ कोई बड़ा दाओ परिकिया हैं फिलाल भारतिये जनतापाटी के तरफ बढ़ती हुई इशारा साफ कर रही है जिस तरह से हार्दिक पटेल भाचपा के पक्ष में नारे बाजी कर रहे हैं बयान बाजी कर रहे हैं मोधी सरकार द्वारा लागू की गई नीतियों की तारीफे कर रहे हैं उनसे फिलाल संकेत यही मिल रही हैं कि हार्दिक की आगामी पारी भारतिये जनता पार्टी के साथ हो सकती है अब इन सब के बीच में हार्दिक पठेल की निजी जिंदगी भी सुर्खियां बटोड रही है बीते दिनों हमने आपको हार्दिक पटेल की पत्नी के उस किस्से सरूबरू करवाया जब हार्दिक पटेल के लापता हो जाने की बात उनकी पत्नी ने कही थी और अज हार्दिक पटेल की बहन प्रियंका के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं हार्दिक पठेल की बहन प्रियंका जो है वो राजनीदी के अखाडे में काफी सुर्खियां बचोरती है हलाकि आपको बता दे हार्दिक पठेल की बहन की 10 करोड वाली शादी का किस्सा आपने जरूर सुना होगा लेकिन ये जो प्रियंका है ये 10 करोड वाली बहन नहीं है हार्दिक पटेल की प्रियंका वो बहन है जो मोदी सरकार के खिलाफ हार्दिक के साथ खड़ी रहती है प्रियंका वो है जुन से हार्दिक पटेल की जो मुलाकात है वो ऐसे ही किसी आंदोलन के दौरान हुई आंदोलन तो खत्म हो गया लेकिन प्रियांका और हार्दिक पटेल का भाई बहन वाला रिष्टा आज भी जारी है और जो प्रियांका है पिये मोधी के साथ इनका खास कनेक्शन है तो रिपोर्ट आपको दिखाते हैं सारी कहानी उ किसी भी वक्त गुजरात विधानसभाच चुनाव से पहले भारतिये जनता पाठी के साथ जुड़कर अपनी नई राजनीतिक पारी की शुरुवात कर सकते हैं फिलहाल हार्दिक के कई बयानों से ऐसे ही हालात बनते हुए नजर आ रहे हैं आज इस खास रिपोर्ट में हम आपको हार्दिक पटेल की बहन प्रियंका के बारे में कई खास बाते बताएंगे आपको बता दे प्रियंका पटेल ने हार्दिक पटेल के आंदोलनों में हमेशा उनका साथ दिया है हलाकि ये बात शायद ही आप सब लोग जानते हों कि हार्दिक पटेल की असली बहन का नाम मौनिका पटेल है लेकिन राजनीती के अखाडे में जो बहन हार्दिक का साथ हमेशा देती रही है उनका नाम है प्रियंका जो हार्दिक पटेल की मुहुबोली बहन है वो करीब 2-4 साल पहले वडोद्रा के बाहर बने गाउं वरनामा में हार्दिक से मिली थी तब से ही हार्दिक पठेल को राखी बांधती रहती है हार्दिक पठेल की बेहन प्रियंका का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ एक बेहत खास रिश्टा है दरसल एक वक्त पर प्रियंका पीये मोदी की तारीफो के पुल बांधती थी लेकिन जब से हार्दिक पठेल के आंदोलनों का वो हिस्सा बनी पीये मोदी के खिलाव वयानबाजी करती है अपने भाई हार्दिक को लेकर प्रियंका कहती है हार्दिक की सोच, हिम्मत और उनकी पाटीदार युवाओं को लेकर लड़ी गई लडाई से बहुत ज्यादा प्रभावित है ये प्रेड़ना दायक है कि हार्दी ने इतनी सी छोटी उम्र में इतनी बड़ी चुनोती को संभाला है मैं अपने भाई हार्दिक के आंदोलन में उनके साथ हूँ ये अभियान युवाओं को सुरक्षत रखने के लिए युवाओं के हित में है आपको बदा दे प्रियंका ने जब हार्दिक पटेल के साथ उनकी राजनीती को संभालने का फैसला किया उस वक्त वो BSC फाइनल इयर में रही और राज्ये में पार्टिदार अंदोलन में हिस्सा उन्होंने लगतार बार बार लिया है प्रियंका प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ भी बयान बाजी अकसर करती रहती है हारदिक पटेल को राखी बांध कर वो चर्चा में आई थी आपको बुदा दे सियासत के अखाडे में जरूर हारदिक पटेल और प्रियंका पटेल का रिष्टा एक दूजे से जुड़ा हो लेकिन हारदिक को राखी प्रियंका हर साल बांधती है फिलहाल के लिए आपको बुदा दे कि हार्दिक पटेल की बहन प्रियंका पटेल इस बार के गुजरात विधानसभाद चुनाफ को लेकर चर्चा में नहीं आई हैं हार्दिक पटेल की राजनीती को लेकर भी उन्होंने फिलहाल किसी तरह का कोई बयान नहीं दिया है झाल